Hello my dear students, good evening. कैसे हैं? मैं आशा करता हूं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आप लोगों को YogyaPlanet पे स्वागत है। मैं पुनः एक नए जोश जुनून के साथ फिर से दोबारा use of verb to be का पार्ट नंबर टू वीडियो लेकर के आया हूं। आप लोग use of verb to be part number first में पढ़े होंगे। यदि आप लोग लेक्चर फर्स्ट नहीं देखे हैं तो प्लीज़ आप लोग lecture first use of verb to be का देख लीजिएगा। ओके, चलिए उसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। उसके बाद से आप लोग use of verb to be का पार्ट नंबर टू यानी लेक्चर टू देखिए। ओके, तो मैं इसको बताने से पहले थोड़ा रिवीजन करा दूं कि use of verb to be, to be क्या है। अगर किसी ने पूछ दिया TO BE क्या है तो आप लोग जवाब देंगे TO BE VERB है। TO BE में कौन कौन से VERB आते हैं? तो present verb, past verb, future verb आते हैं। TO BE का प्रेजेंट VERB का नाम is am are, past verb का नाम वाज वर, फ्यूचर VERB का नाम will be, shall be. Okay, to be का हिंदी क्या होता है? तो TO BE का हिंदी होना या बनना होता है, इंग्लिश में बिकम बोलते हैं। TO BE से क्या पता चलता है? तो TO BE से स्थिति या दशा का पता चलता है, यानी कंडीशन या सिचुएशन। स्थिति कहें या दशा कहें, दोनों बात सेम है। उसका इंग्लिश भी सिचुएशन या कंडीशन दोनों सेम है। ओके, तो स्थिति दशा किसकी बताया जाता है? नाउन का। नाउन का स्थिति या दशा बताया जाता है। नाउन किसे कहते हैं? जिस वर्ड का आप नाम लेकर के बोले, जिस वर्ड का आप लोग नाम लेकर बोले उसी को नाउन कहते हैं, यानी noun is a naming word. Okay, तो चलिए लेक्चर नंबर टू में मैं use of verb to be का लेक्चर नंबर टू स्टार्ट कर रहा हूँ। आप लोग कॉपी कलम लेकर के बैठिए, खाली हाथ नहीं बैठना है। खाली हाथ बैठने से कुछ होने वाला नहीं है। तो प्लीज़ आप लोग कॉपी और पेन दोनों लेकर के, साथ ही साथ मैं आपको पढ़ाऊंगा, आप लोग उसको ध्यान से पढ़िए और नोट डाउन कीजिए। ओके, चलिए, तो आप लोग रेडी हैं? ठीक ठीक है, ओके, थैंक्स, वेरी गुड। चलिए मैं बताने वाला हूं कि सेंटेंस, दुनिया का कोई भी सेंटेंस, मैं इसके पहले बताया था कि तीन वर्ड मिलकर बनते हैं, subject, verb, other word. Subject किसे कहते हैं? जिसके बारे में बात किया जाता है उसे सब्जेक्ट कहते हैं। सब्जेक्ट के द्वारा किए गए काम को VERB कहते हैं। दूसरा परिभाषा, VERB का दूसरा परिभाषा, सब्जेक्ट के द्वारा, सब्जेक्ट के द्वारा किए गए काम को VERB कहते हैं। या इसका दूसरा परिभाषा बोल सकते हैं कि जिस शब्द के लास्ट में ना लगा रहे, जिसे ना देख सकते हैं ना छू सकते हैं, बस उसको फीलिंग कर सकते हैं, उसको VERB कहते हैं। फिर से रिवीजन, सब्जेक्ट किसे कहते हैं? जिसके बारे में बात किया जाता है। ओके, VERB सब्जेक्ट के द्वारा किए गए काम को VERB कहते हैं। और दूसरा परिभाषा, जिस शब्द के लास्ट में ना लग जाए, जिसे ना देख सकते हैं ना छू सकते हैं, बस महसूस कर सकते हैं, और जिसे आप देख लिए वह VERB नहीं कहलाता है, वह नाउन कहलाता है। ओके, पिछले लेक्चर जो फर्स्ट है उसको आप लोग देख लीजिएगा। ओके, आज मैं बताने वाला हूं कि सब्जेक्ट कितने प्रकार के होते हैं। तो चलिए स्टार्ट कर रहे हैं। सब्जेक्ट दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? दो प्रकार के। एक सब्जेक्ट होता है सिंगुलर सब्जेक्ट, सिंगुलर सब्जेक्ट, और एक सब्जेक्ट होता है प्लूरल सब्जेक्ट। ओके, एक सब्जेक्ट सिंगुलर और एक सब्जेक्ट प्लूरल। ये मैं सब्जेक्ट और VERB, सब्जेक्ट क्यों बता रहा हूँ, VERB भी बताऊंगा। ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आप लोग जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे, जैसे क्लास ट्वेल्थ हो और कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स हो कोई भी, तो उसमें एक टॉपिक्स आता है जिसका नाम है सब्जेक्ट VERB एग्रीमेंट, यानी सब्जेक्ट और VERB का एग्रीमेंट। ओके, जैसा सब्जेक्ट वैसा ही VERB होनी चाहिए। तो चलिए सबसे पहले सब्जेक्ट की जानकारी हम लोग लेते हैं। सब्जेक्ट दो प्रकार का होता है, एक सिंगुलर सब्जेक्ट और एक प्लूरल सब्जेक्ट। कोई पूछे कि सिंगुलर सब्जेक्ट कौन कौन है, तो आपको प्यार से बताना है, बिना डर, बिना सोचे, बिना हेजिटेशन का आपको प्यार से बताना है कि singular subject he, she, he, she, it, this, that और नेम। ओके, ये सारे के सारे कौन सा सब्जेक्ट हैं? सिंगुलर सब्जेक्ट हैं। ही का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? पहले ही का हिंदी देख लीजिए। ही का हिंदी वह होता है, सी का हिंदी भी वह होता है और दैट का हिंदी भी वह होता है। चलिए थोड़ा हिंदी अच्छे से लिख दे इसका, एक मिनट एक मिनट। ही का हिंदी वह, शी का हिंदी वह और दैट का हिंदी भी वह। अब प्रश्न ये उठ रहा है कि ही का हिंदी भी वह, शी का हिंदी भी वह और दैट का हिंदी भी वह, तो कौन सा वह के इंग्लिश कब यूज करेंगे? क्योंकि वह का इंग्लिश तो तीन वर्ड हैं, एक ही, एक सी और एक दैट। तो चलिए ही का जो यूज करते हैं हम लोग, ही का जो यूज करते हैं वह फॉर मेल, पुरुष के लिए। किसके लिए? और यह फॉर फीमेल, स्त्री के लिए। ओके, सबको समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? और यह जो दैट का जो प्रयोग है, अगर इसका हिंदी वह निकले तो यह अनलिमिटेड यूज है, अनलिमिटेड यूज, यानी आप कहीं पर भी यूज कर सकते हैं, चाहे वो मेल के लिए हो चाहे फीमेल के लिए हो। ओके, समझ में आया कि नहीं आया? Very good. जैसे मैं एक एग्जांपल बोलना चाहता हूं, जैसे मैंने बोला कि वह खाना खा रही है, वह खाना खा रही है, तो आपको कैसे मालूम चलेगा कि वह स्त्री के लिए प्रयोग किया जा, जा बात किया जा रहा है या पुरुष के लिए बात किया जा रहा है या किसके लिए बात किया जा रहा है। तो आपको सेंटेंस के लास्ट में एक्शन से पता चलेगा कि मेल की बात किया जा रहा है कि फीमेल की बात किया जा रहा है। जैसे मैंने एक एग्जांपल बोला कि वह खाना खा रही है, तो रही है से लग रहा है कि कोई फीमेल खा रही है, इसलिए वह का जो इंग्लिश होगा सी होगा। Okay, she is eating, she is eating the food, she is eating an apple. समझ में आ रहा है ना? अगर मैं बोलूं कि वह नाच रहा था, नाच रहा था, तो वाक्य के जो लास्ट में एक्शन हो रहा है, नाच रहा था लिखा है, तो रहा से लग रहा है कि कोई मेल नाच रहा है, तो उसके लिए क्या लगाएंगे, ही लगाएंगे। क्लियर हुआ? लेकिन अगर आप ना ही लगाना चाहते हैं ना सी लगाना चाहते हैं तो वहां पे आप दैट का भी प्रयोग कर सकते हैं। ओके, समझ में आया कि नहीं आया? जैसे वह मेरा दोस्त है, अगर वह पुरुष है तो ही इज माय फ्रेंड, अगर वह स्त्री है तो शी इज माय फ्रेंड. अगर ना तो ही का प्रयोग करना चाहते हैं ना ही सी का प्रयोग करना चाहते हैं तो आप लगा सकते हैं that is my friend. Okay, समझ में आया कि नहीं आया? Very good. अब चलिए, ईट का जो हिंदी होता है, ईट का जो हिंदी होता है यह, और दिस का हिंदी भी यह। क्लियर हुआ? It, it का हिंदी यह और दिस का हिंदी यह। अब इसका प्रयोग कहाँ करते हैं तो ध्यान से समझिए। ईट का जो यूज होता है वह लिमिट यूज होता है। ईट का जो यूज होता है लिमिट यूज होता है। इसका प्रयोग निर्जीव वस्तुओं के लिए किया जाता है, नॉन लिविंग थिंग्स। इसका प्रयोग कीड़े मकोड़े के लिए किया जाता है, कीड़े मकोड़े, इंसेक्ट्स, ठीक है। इसका प्रयोग कीड़े मकोड़े हो गया, पशु यानी जानवर के लिए किया जाता है, ओके। इसका प्रयोग पक्षी यानी पक्षी आप लोग जानते हैं ना, चिड़िया वगैरह, वेरी गुड। इसका प्रयोग स्थान के लिए किया जाता है, स्थान मतलब प्लेस, कोई भी जगह हो। और इसका प्रयोग बहुत ही छोटे बच्चे के लिए, बहुत ही छोटे बच्चे के लिए प्रयोग किया जाता है, बहुत ही छोटे बच्चे के लिए प्रयोग किया जाता है। तो यह जो इट का प्रयोग है लिमिट है। यह जो तीन, यह जो तीन वर्ड है ना, ये डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है, ये डेमोन्स्ट्रेटिव करता है। क्या करता है? डेमोन्स्ट्रेटिव करता है। क्या करता है जी बाबू? डेमोन्स्ट्रेटिव करता है। कौन कौन? वैसे क्या हुआ बाबू? हाँ वेरी, चलिए ये जो इट है ना और दिस, ये डीपी है। क्या है? DP, demonstrative pronoun. आप लोग को जब मैं प्रोनाउन पढ़ाऊंगा, प्रोनाउन पढ़ाऊंगा टॉपिक, तो आप लोग क्लियर हो जाएगा। चलिए, तो दिस और दैट इशारा करता है किसी भी नाउन को। तो दिस और दैट कितने नाउन को इशारा करेगा? मात्र सिंगुलर, सिंगुलर एस सी एन को इशारा करेगा, सिंगुलर काउंटेबल नाउन को इशारा करेगा या सिंगुलर कॉमन नाउन को इशारा करेगा। चलिए, दिस का प्रयोग अनलिमिटेड है, अनलिमिटेड यूज। अर्थात मेरा कहने का मतलब क्या है, आप ईट का प्रयोग लिमिट कर सकते हैं। जैसे ईट का प्रयोग निर्जीव वस्तु, जैसे मान लीजिए यह कलम है तो इट इज अ पेन, इसके जगह पे आप दिस इज अ पेन भी लगा सकते हैं। क्लियर हुआ? जैसे कीड़े मकोड़ा है तो कोई कीड़ा है, जैसे मान लीजिए यह चींटी है तो it is an ant, it is an ant, तो इट की जगह पे आप क्या लगा सकते हैं? This, this is an ant. अगर कोई पशु यानी जानवर को इशारा करना हो कि यह, यह कुत्ता है तो it is a dog, it is a dog, it की जगह पे आप लोग दिस इज अ डॉग भी लगा सकते हैं। या पक्षी हो, क्या हो? पक्षी, तो पक्षी में मान लीजिए यह कोई भी हो, यह कौवा है, यह कौवा है, इट इज अ क्रो या this is a crow, okay. या स्थान हो, यह बासडी है, इट इज बासडी, यह लखनऊ है, इट इज लखनऊ, यह कोलकाता है, it is Kolkata, it is Delhi, it की जगह पे दिल्ली भी, दिस भी लगा सकते हैं, दिस इज दिल्ली, ओके। चलिए, या बहुत छोटे बच्चे के लिए, बहुत छोटे का मतलब क्या, कोई छः महीने का बच्चा हो, साल भर का बच्चा हो तो उसको बच्चा ही बोलते हैं, तो it is a baby, it is a baby, या उसके जगह पे this is a baby. Clear हुआ ना? तो ईट का प्रयोग आप लिमिट कर सकते हैं, इस ईट के जगह आप दिस का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन इसको छुड़ा करके आप कहीं भी ईट का प्रयोग जब करेंगे, और हाँ एक और ईट का प्रयोग करते हैं कहाँ पे, जब समय, दिन, महीना या प्राकृतिक आपदाएं के बारे में बताएंगे, समय बताएंगे, दिन बताएंगे, महीना बताएंगे, वर्ष बताएंगे, प्राकृतिक घटनाओं के बारे में बताएंगे, मौसम बताएंगे, तो वहाँ पर भी ईट का प्रयोग होता है। लेकिन वहाँ पर ईट का हिंदी यह नहीं होता है, वह सिर्फ शोभा बढ़ाने के लिए सब्जेक्ट के रूप में रखा जाता है। तो जब मैं ईट का प्रयोग पर्सनल पढ़ाऊंगा तब वहाँ पे क्लियर कर दिया जाएगा, ठीक है। अब मैं कहूँ कि यह मेरा दोस्त है, तो दोस्त एक हम लोग जैसे दोस्त हैं, वह तो ना तो कीड़ा मकोड़ा है, ना पशु पक्षी है, ना कोई स्थान है, ना कोई बहुत छोटा बच्चा है, बात समझ में आ रही नहीं आ रहा है? तो वहां पे इट इज माई फ्रेंड नहीं कहेंगे, दिस इज माई फ्रेंड। यह राम है, not it is Ram, this is Ram. बात समझ में आया नहीं आया? वेरी गुड। चलिए, तो सिंगुलर सब्जेक्ट कौन होता है? He, she, it, this, that, या किसी का भी नाम, चाहे वो मेल का नाम हो या फीमेल का नाम हो, लेकिन कितना नाम होना चाहिए? मात्र वन, वन नेम, एक नाम होना चाहिए। क्लियर हुआ? चलिए वेरी गुड। अब आइए सब्जेक्ट जो है second, plural subject. Okay, plural subject. अब मैं प्लूरल सब्जेक्ट की बात कर रहा हूं, सिंगुलर सब्जेक्ट तो हो गया बाबू, अब प्लूरल सब्जेक्ट की बात कर रहा हूं। सिंगुलर सब्जेक्ट आप बता सकते हैं, सिंगुलर सब्जेक्ट कौन कौन होता है डायरेक्ट बताइए। He, she, it, this, that या वन नेम। ओके, अब चलिए प्लूरल सब्जेक्ट का नाम बताइए। प्लूरल सब्जेक्ट, प्लूरल सब्जेक्ट कौन कौन होते हैं? तो प्लूरल सब्जेक्ट आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा दोस्त। I, we, you, they, I, we, you, they. This का जो प्लूरल होता है दिस होता है, दैट का प्लूरल जो होता है दोज होता है, और नेम का जो प्लूरल होता है नेम्स होता है। क्लियर हुआ? यानी यहाँ पे जो नाम है more than one, more than one, एक से अधिक नाम है। मेरी बात समझ में आई कि नहीं आई? किसी भी, चाहे मेल का नाम लीजिए या फीमेल का नाम लीजिए या मेल फीमेल दोनों का नाम लीजिए, मोर देन वन होना चाहिए, एक से अधिक नाम होना चाहिए, तभी वो प्लूरल सब्जेक्ट कहलाता है। चलिए मेरे दोस्तों, आई का जो हिंदी होता है सभी लोग मैं बताते हैं, आई का जो हिंदी होता है सभी लोग मैं बताते हैं, लेकिन आई का जो हिंदी होता है मेरे भी होता है। क्या होता है दोस्तों? मेरे भी होता है और मुझे भी होता है। आप लोग सस्पिशन में पड़ गए ना? मैंने कहा कि कोई भी चीज बेसिक से एडवांस पढ़ाया जाएगा, कोई भी चीज बेसिक से एडवांस पढ़ाया जाएगा। जैसे आई का हिंदी में, और बहुत लोग बोलते हैं कि मेरे क्या इंग्लिश माई होता है, मैं मानता हूं कि मेरे का इंग्लिश माई होता है, मैं मानता हूं कि मेरे का इंग्लिश माई होता है और मुझे के इंग्लिश मी होता है, बट हर जगह मेरे के इंग्लिश माई और मुझे के इंग्लिश मी लिखना भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। जैसे जिसके बारे में बात करते हैं उसे सब्जेक्ट कहते हैं। जैसे मैं बोलूं कि मैं एक लड़का हूं, तो वहां पे जो मैं वर्ड है, मैं के बारे में बात हो रहा है, तो वहां पे सब्जेक्ट हो गया मैं, उसका इंग्लिश होता है आई। अगर मैं बोलूं मुझे बुखार है, मुझे बुखार है, तो वहां पर भी किसके बारे में बात हो रहा है, मुझे के बारे में बात हो रहा है, तो मुझे के इंग्लिश भी क्या होगा, आई होगा। I have fever, I have fever. मेरे पास 10 BMW car है, तो यहाँ पे किसके बारे में बात हो रहा है, मेरे के बारे में बात हो रहा है, तो मेरे के इंग्लिश भी क्या होगा दोस्तों, आई होगा। तो वहां पे क्या हो जाएगा, I have 10 BMW cars. Okay, समझ में आया कि नहीं आया? चलिए वेरी गुड, इसको इरेज कर दें। चलिए वी का हिंदी जो होता है हम या हम लोग। यू का जो हिंदी होता है तुम या तुम लोग। आप, आप या आप लोग। दे का जो हिंदी होता है वे लोग। दिस का हिंदी होता है, ये जो दे का प्रयोग है ना, ओनली पर्सन, पर्सन के लिए, सिर्फ पर्सन के लिए प्रयोग होता है। दिस का प्रयोग, दिस का जो हिंदी होता है, दिस का जो हिंदी होता है ये दिस नहीं, सॉरी दिस क्या है, दिस है, क्या है जी, दिस है। दिस का जो हिंदी होता है ये या ये सब। दोज का हिंदी वे या वे सब। ओके, नेम्स तो आप लोग जानते ही हैं, एक से अधिक नाम, जब एक से अधिक नाम हो दो नाम लेंगे तो एंड लगेगा, जैसे राम एंड सीता, तो एंड से जुड़ गया कि नहीं जुड़ गया। जब एक से अधिक नाम लेंगे, तीन नाम लेंगे, जैसे राम कॉमा सीता एंड गीता, जैसे ही लास्ट वाला नाम लेंगे उससे पहले क्या जुड़ जाएगा, एंड जुड़ जाएगा। क्लियर हुआ? चलिए वेरी गुड। तो प्लूरल सब्जेक्ट कौन है? I, we, you, they, these, those, names. और हाँ, आप लोगों को सस्पिशन होता होगा कि आई तो आई का हिंदी तो मैं होता है और मैं तो सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो प्लूरल में क्यों लिखा गया है? यह बात सत्य है, क्योंकि आई को प्लूरल सब्जेक्ट इसलिए कहा जाता है क्योंकि मैंने जस्ट पहले ही बोला था कि आप लोग क्लास 12 में या कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पढ़ेंगे कि subject verb agreement, subject verb agreement, जैसा सब्जेक्ट वैसा ही verb. तो आई सब्जेक्ट में मानता हूं कि सिंगुलर है, आई सब्जेक्ट में मानता हूं कि सिंगुलर है, लेकिन यह 98%, 98%, 100 में 98% कौन सा verb लेता है? प्लूरल verb लेता है। इसलिए जब आई सिंगुलर सब्जेक्ट है लेकिन verb 98% प्लूरल को लेता है, इसलिए इसको किस लिस्ट में रख दिया गया है? प्लूरल लिस्ट में रख दिया गया है। कौन सा लिस्ट में रख दिया गया है? प्लूरल लिस्ट में रख दिया गया है। और 2% कौन सा है जो सिर्फ सिंगुलर verb लेता है, तो वह 2% आई के साथ या तो एम आ जाएगा या तो आई के साथ अगर पास्ट की बात करें तो वाज आ जाएगा। तो एम और वाज ये दोनों सिंगुलर verb है, इसके साथ आई के साथ एम और वाज आता है। बाकी इस 2% को छोड़ा करके जितने भी verb आएंगे वह हमेशा आई कौन सा लेगा verb, प्लूरल verb लेगा। इसलिए इसको कौन सा लिस्ट में रख दिया गया है? प्लूरल सब्जेक्ट में रख दिया गया है। बोलिए मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? वेरी गुड। आइए अगला, चलिए मेरे दोस्तों, अब मैं आप लोग को बहुत ही बहुत ही थोड़ा नीचे करके लिख लें इसको। चलिए, जो मैं आप लोगों को यूज ऑफ verb TO BE पढ़ा रहा हूं उसको अब अच्छे से आप लोग समझिएगा, क्योंकि जो सेंटेंस बनाते हैं तीन चीज मिलकर बनाते हैं, सब्जेक्ट, VERB। तो यहां पे जो VERB पढ़ा रहा हूं, कौन सा VERB पढ़ा रहा हूं? TO BE plus other word. तो मैंने बोला था कि जो अदर वर्ड है आपका खजाना है, इसमें से आप जो चीज चाहेंगे वो चीज निकाल सकते हैं। तो वह मैंने क्या निकाला? नाउन और एडजेक्टिव, नाउन और एडजेक्टिव। तो ध्यान देने वाली बात यह है मेरे दोस्तों, मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, कि सेंटेंस तीन वर्ड मिलकर बनता है, सब्जेक्ट, VERB, अदर वर्ड। तो सब्जेक्ट हो गया, मैं VERB में कौन सा VERB पढ़ा रहा हूं? TO BE. मैं VERB में कौन सा VERB पढ़ा रहा हूं जी? TO BE पढ़ा रहा हूं। तो अगर मैं जैसे ही बोलूं कि TO BE का कौन सा VERB बताइए, प्रेजेंट VERB बताइए। जैसे ही मैं बोलूं TO BE का कौन सा VERB, पास्ट VERB, तो आपको बताना पड़ेगा। जैसे ही मैं बोलूं TO BE का कौन सा VERB, फ्यूचर VERB, तो आपको क्या करना पड़ेगा? बताना पड़ेगा। चलिए मैं आपसे क्वेश्चन कर रहा हूं, जो, जो students lecture first TO BE का पढ़े होंगे तो वह जरूर बताएंगे कि TO BE का प्रेजेंट VERB का नाम क्या होता है। चलिए बताइए, बताइए, दो सेकेंड के अंदर बताइए। तो TO BE का जो प्रेजेंट VERB होता है क्या होता है बाबू? Is, am, are. Past VERB कौन होता है? Was, were. Future, future का मतलब होता है विल और सेल, लेकिन यह फ्यूचर किसका है? TO BE का है। तो will sell से लगता है कि फ्यूचर की बात कर रही है, लेकिन जैसे ही बी लग गया तो यह फ्यूचर TO BE का बन गया। क्लियर हुआ ना? चलिए अब एक बात आपको ध्यान यह देना है कि जैसे ही TO BE के बाद नाउन आ गया, जैसे ही TO BE के बाद क्या आ गया दोस्तों, जैसे ही TO BE के बाद नाउन आ गया या जैसे ही TO BE के बाद एडजेक्टिव आ गया, तो उसका जो हिंदी निकलेगा, उसका जो हिंदी निकलेगा क्या चीज मेरे दोस्तों, उसका जो हिंदी निकलेगा होना या बनना निकलेगा, होना या बनना निकलेगा। इससे क्या पता चलता है? तो नाउन का, नाउन का दशा या स्थिति पता चलता है, यानी इंग्लिश में बोलते हैं कंडीशन या सिचुएशन। क्लियर हुआ ना? अब चलिए, बहुत खूबसूरत बात, बहुत खूबसूरत बात। अब यहां पे जो टॉपिक्स आएगा, नेक्स्ट कंसेप्ट, नेक्स्ट कंसेप्ट वह है subject, subject verb agreement. Subject verb agreement, यानी जैसा सब्जेक्ट वैसा ही क्या होनी चाहिए, VERB होनी चाहिए, तभी क्या होगा, एग्रीमेंट होगा। चलिए वेरी गुड। मेरा कहने का मतलब यह है अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो VERB भी क्या होगा, सिंगुलर होगा। अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो VERB भी क्या होगा, सिंगुलर होगा। तो चलिए मैं फटाक से इसमें बता दे रहा हूं कौन सिंगुलर है कौन प्लूरल है, फटाक से, ठीक है। चलिए ध्यान से देखिए, इज कितने अक्षर का है, देखिए मेरा कंसेप्ट, is कितने अक्षर का है, कितने लेटर का है, दो लेटर का है। एम भी कितने लेटर का है, दो लेटर का है। और आर कितने लेटर का है, तीन लेटर का है। अब बताइए इन दोनों से बड़ा कौन, आर। इन दोनों से बड़ा कौन, आर। तो जब इन दोनों से बड़ा आर है तो आर कौन सा VERB हो गया, प्लूरल VERB। क्लियर हुआ? और ये दोनों बराबर लेटर का है, कितने बराबर, ये भी दो लेटर का और ये भी दो लेटर का है, तो दोनों सिंगुलर VERB। यानी इज कौन सा VERB बताइए, सिंगुलर VERB की प्लूरल VERB, सिंगुलर VERB। और एम भी कितने अक्षर से मिलकर बना है, दो अक्षर से। इज और एम दोनों दो दो अक्षर मिलकर बना है, तो इज और एम सिंगुलर VERB हो गए। और कोई पूछे कि इज का प्लूरल VERB क्या होता है तो फटाक से बताइए, आर होता है। एम का भी प्लूरल VERB आर। क्लियर हुआ? यहां से कंसेप्ट क्लियर, is का प्लूरल VERB आर, एम का प्लूरल आर. ओके, अब चलिए, जैसे आपके गांव में मान लीजिए आस पड़ोस के आस पड़ोस में घर घर होंगे, तो इस घर के छोटा सा बच्चा, इस घर में भी एक छोटा सा बच्चा है और इस घर में भी छोटा सा बच्चा है। क्लियर? और यहाँ पे इस घर में एक बड़ा सा बच्चा है, इस घर में भी बड़ा सा बच्चा है। तो ईमानदारी से बताइए कि दोनों घर, जो दोनों घर में जो बच्चे हैं, जिस लेवल के बच्चे हैं उसी लेवल की दोस्ती करेंगे। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अगर ये घर जो है, इस घर में छोटा बच्चा है तो यह अपने ही हिसाब से दोस्ती करेगा, तो इस घर में जो छोटा रहेगा उसी से दोस्ती करेगा ना। और यह जो बड़ा बच्चा है क्या छोटे से दोस्ती करेगा? नहीं, यह किससे दोस्ती करेगा? बड़े से दोस्ती करेगा। मेरी बात समझ में आई कि नहीं आई? यानी कहने का मतलब यह हुआ कि इज एम आर इस घर से बिलोंग करते हैं, यानी प्रेजेंट VERB से। ठीक है, किसका हिस्सा है? TO BE का प्रेजेंट VERB से। क्लियर हुआ? और वाज वर इस घर से बिलोंग करते हैं, यानी इज एम आर इस घर से बिलोंग कर रहे हैं, वाज वर इस घर से बिलोंग कर रहे हैं। मेरी बात सबको समझ में आई? चलिए, अगर TO BE का पास्ट VERB में मैं पूछूं कि कौन सिंगुलर VERB है कौन प्लूरल VERB है, तो आपको क्या बता, आप लोग क्या बताएंगे? तो मेरा कंसेप्ट क्या कहता है कि यह तीन अक्षर का लिखा हुआ है और यह चार अक्षर का लिखा हुआ है। बड़ा कौन है? वर। तो जब यह बड़ा वर है तो वह प्लूरल VERB हो गया, और यह छोटा है तीन अक्षर का है तो यह सिंगुलर VERB हो गया। क्लियर हुआ? यानी TO BE का पास्ट VERB कौन सिंगुलर है कौन प्लूरल है, तो क्या जवाब देंगे? वाज सिंगुलर VERB है, वर प्लूरल VERB है। अब क्वेश्चन पूछेगा कि इज भी सिंगुलर, इज भी सिंगुलर, चलिए, इज भी सिंगुलर, एम भी सिंगुलर, तो यानी इज और एम का पास्ट VERB क्या होगा? इज और एम का पास्ट क्या होगा, फटाक से बताइए। वाज होगा। क्लियर हुआ कि नहीं दोस्तों? इज और एम का पास्ट वाज, और आर जब प्लूरल है तो इसका प्लूरल क्या होगा? वर। मेरी बात समझ में आई? क्लियर हुआ? इज का पास्ट वाज, एम का पास्ट वाज, आर का पास्ट, आर का पास्ट वर। क्लियर हुआ ना, यानी वेयर। चलिए, तो अब आपको मैं सब्जेक्ट VERB एग्रीमेंट आपको बताऊंगा, ध्यान से समझिएगा। चलिए, सब्जेक्ट VERB एग्रीमेंट, क्या आप लोग कलम और कॉपी लेकर बैठे हैं? अगर आप नहीं बैठे हैं तो प्लीज़ मैं आप लोगों को एक टीचर के नाते मैं आपको यही सलाह देना चाहूँगा कि प्लीज़ आप लोग रफ और पेन लेकर के बैठिए, माँ बाप का पैसा बर्बाद मत करिए, ठीक है? तो अच्छे से पढ़िए, मन लगा कर पढ़िए और नाम रोशन कीजिए अपने माता पिता का, अपने गांव नगर का, अपने स्कूल का, अपने अध्यापक का। ओके, चलिए, तो यहाँ पे मैं एग्रीमेंट कराना चाहता हूँ, यहीं से आपका एग्जाम में क्वेश्चन, यहीं से क्वेश्चन बनता है, ठीक है ना, एग्जाम में। तो चलिए, सबसे पहले मैं TO BE का कौन सा VERB का प्रयोग करना चाहता हूं, प्रेजेंट VERB का। बस थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजिए, उसके बाद से सेंटेंस बनाना सीखेंगे। इतना देखिए, मेरे यहाँ पढ़ना है तो जल्दीबाजी मत पढ़िए, एकदम धीरे धीरे आराम से बेसिक टू एडवांस पढ़िए। ओके, चलिए, तो TO BE का प्रेजेंट VERB फटाक से नाम बताइए। TO BE का प्रेजेंट VERB फटाक से नाम बताइए। तो TO BE का जो प्रेजेंट VERB होता है कौन कौन सा होता है? इज, एम, आर। ओके, तो एक बात बताइए, अगर, अगर VERB तीन है, अगर VERB में मान लीजिए कितने VERB हैं, तीन VERB है, यानी तीन वर्ड है, तो सब्जेक्ट भी कितने होंगे? तीन होंगे। मैंने बोला था ना कि जैसा सब्जेक्ट वैसा VERB, जैसा VERB वैसा ही सब्जेक्ट। अगर VERB में तीन वर्ड हैं तो हमको सब्जेक्ट भी कितने होने चाहिए? तीन होने, तीन डिस्ट्रीब्यूट होनी चाहिए। तो चलिए ध्यान समझ रहे हैं, यहां पे मैं लिख रहा हूं सिंगुलर सब्जेक्ट। कौन सा सब्जेक्ट? सिंगु, सिंगुलर सब्जेक्ट। तो सिंगुलर सब्जेक्ट अभी जस्ट मैंने बताया था क्या होता है, फटाक से बताइए। ही, सी, फटाफट बताइए मेरे साथ बोलिए, he, she, it, this, that और किसी का नाम, यानी कितना नाम? वन, वन नेम, चाहे मेल का नेम हो चाहे फीमेल का नेम हो। बोलिए, मेरी बात समझ में आ रही है? अब मैं इन सिंगुलर सब्जेक्ट से कहूं कि बताओ इन तीनों VERB में किसको पसंद करते हो, किसको लेना चाहते हो? तो जैसा सब्जेक्ट वैसा ही VERB। अगर आपका, अगर आपका सब्जेक्ट सिंगुलर है तो VERB भी क्या होगा? सिंगुलर होगा। तो आपको अच्छे से ध्यान देना पड़ेगा कि ही कौन सा subject? Singular subject, she singular subject, this that singular subject. किसी का नाम ले लो, चाहे मेल का नाम लीजिए चाहे फीमेल का नाम लीजिए, अगर एक नाम ले रहे हैं तो वह कौन सा सब्जेक्ट? Singular subject. तो यह बताइए इसके साथ जो VERB होगा कौन सा होगा, यानी हेल्पिंग VERB कौन सा होगा? फटाक से बताइए कौन सा होगा? इज होगा। कौन सा होगा जी? इज होगा। तभी आपका जो सेंटेंस है क्या हो जाएगा? राइट होगा। जैसा सब्जेक्ट वैसा VERB। अगर ये दोनों एग्रीमेंट है तो वहां पे सही हो जाएगा। क्लियर हुआ? चलिए दूसरा कंसेप्ट, दूसरा, दूसरा प्लूरल सब्जेक्ट। कौन सा सब्जेक्ट? Plural subject. अभी मैंने बोला था कि प्लूरल सब्जेक्ट कौन कौन है, तो प्लूरल सब्जेक्ट फटाक से बताइए कौन कौन है। आई, वी, मैंने बोला था, जैसे मैं बोल रहा हूं वैसे बताइए। आई, वी, you, they, this का प्लूरल these, that का प्लूरल दोज, और नेम का क्या हो जाएगा दोस्तों? नेम्स। तो इसका प्लूरल क्या होगा? इसका जब ये सब्जेक्ट प्लूरल है तो VERB भी क्या होगा? प्लूरल होगा कि नहीं होगा? तो VERB भी क्या होगा? प्लूरल होगा कि नहीं होगा? तो इसका VERB फटाक से बताइए क्या होगा? जैसा सब्जेक्ट वैसा VERB, आर। आप लोग एक चीज कंफ्यूज कर रहे हैं कि सर जी एक चीज गलत पढ़ा दी है। मैं गलत नहीं पढ़ाया, मैं आपको कंफ्यूज करना चाहता हूं। आप जब सत्य रास्ते पे हैं, सही रास्ते पे हैं, तो डरने की जरूरत नहीं है। देखिए सब्जेक्ट सिंगुलर यहां पे हो गया, प्लूरल यहां पे हो गया, बच गया कौन? इन, इन सब्जेक्ट के साथ बेचारा इज आ गया और इनके साथ कौन आ गया? आर आ गया। बच गया बेचारा कौन? बच गया बेचारा कौन? तो बच गया आपका एम। कौन बच गया? एम बच गया। ये कहां गया? यह कहां गया? तो मैंने कहा था कि अगर VERB तीन है तो सब्जेक्ट भी कितने होने चाहिए? किसी भी हालात में तीन होनी चाहिए। वैसे तो सब्जेक्ट दो ही होते हैं, एक सिंगुलर सब्जेक्ट और एक प्लूरल सब्जेक्ट। तो इसलिए यहां पे आपको मैं नोट लिखवा दे रहा हूं। क्या लिखवा दे रहा हूं मेरे दोस्तों? मैं आपको नोट लिखवाना चाहता हूं, आप लोग नोट कर लीजिएगा कि अगर आई जो सब्जेक्ट है, आई कौन है? सब्जेक्ट है, अगर इनके साथ इज, एम, आर कहा जाए कि आई को इज एम आर में से कौन सा लेगा, आई इज एम आर में से कौन लेगा, तो आपको फटाक से जवाब देना है कि कौन लेगा, एम लेगा। यानी आई के साथ इज नहीं आता है और आई के साथ आर नहीं आता है। यह बात नोट कर लीजिए। और दूसरी बात नोट करने वाली यह है कि अगर आई के साथ, अगर आई के साथ वाज और वर की बात किया जाए तो कौन सा लेगा, फटाक से बताइए। तो वर का प्रयोग आई के साथ नहीं होता है, क्या होता है? वाज होता है। क्या होता है? वाज होता है। यानी यही दो एक ऐसा सिंगुलर VERB है, एम और वाज, जो आई के साथ आता है, वरना सभी के साथ वर आता है। तो फटाक से बताइए, आई के साथ आर तो होगा नहीं, आई के साथ एम तो होगा नहीं, आई के साथ वर होगा नहीं, इसलिए मैं यहां से आई को मिटा करके मैं यहां पे लिख देता हूं कि आई के साथ, आई के साथ अगर प्रेजेंट में रहेगा, किसमें, अगर प्रेजेंट में रहेगा तो इज होगा और पास्ट में रहेगा तो वाज होगा। आपका सेंटेंस क्या हो जाएगा? एग्रीमेंट हो जाएगा, सब्जेक्ट VERB एग्रीमेंट हो जाएगा, वर्ड राइट हो जाएगा। क्लियर हुआ? इतना कंसेप्ट क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अब चलिए, तो TO BE का प्रेजेंट VERB का एग्रीमेंट हो गया, जैसा सब्जेक्ट वैसा ही VERB, जैसा सब्जेक्ट वैसा ही VERB, जैसा सब्जेक्ट वैसा ही VERB। आइए अगला, चलिए चलिए, वेरी गुड, आप लोग मन लगाकर पढ़िए। TO BE का कौन सा VERB, सेंटेंस तो सब कोई बताते हैं, सेंटेंस तो सब कोई बताते हैं, लेकिन बेसिक जड़ कोई स्ट्रांग नहीं करवाता है। इसलिए मैं इसी जोश जुनून के साथ हमें जित, हम लोग जितने भी एक्सपर्ट टीचर्स हैं वह इसी जोश जुनून के साथ हम लोग एक नए YogyaPlanet संस्था, संस्था चालू किए हैं, ताकि आप लोग बेसिक से एडवांस तक पढ़ें और बहुत ही आगे जाएं, आपका माइंड शार्प हो। आप कहीं भी जाएं तो बारूद, आप लोग बारूद हैं। आपके अंग में से एक भी चिंगारी अगर किसी गंदी बस्ती में पड़ जाए ना तो वह स्वर्ग बन जाएगा। कब? जब आप अच्छे लाइन में पढ़ाई करके जाएंगे तब। तो मन लगाकर पढ़िए मेरे दोस्तों। TO BE का कौन सा VERB? पास्ट VERB। तो TO BE का पास्ट VERB कौन होता है? TO BE का पास्ट VERB कौन होता है? फटाक से बताइए। वाज वर। अब बताइए यहां पे जब हम सब्जेक्ट VERB का एग्रीमेंट करेंगे तो यहां पे VERB कितने हैं? दो हैं, तो सब्जेक्ट भी कितने होंगे? दो होंगे। ओके, समझ में आया? वेरी गुड। चलिए, तो सिंगुलर सब्जेक्ट कौन कौन हो गया? फटाक से फिर से मैं आपको बार बार रिवीजन करा रहा हूं, मैं आपको बार बार रिवीजन करा रहा हूं, मैं आपको बार बार रिवीजन कराना चाहता हूं ताकि आपका माइंड एकदम शार्प बन जाए। चलिए, तो सिंगुलर सब्जेक्ट कौन है दोस्तों? ये कलर एकदम साफ नहीं आ रहा है। सिंगुलर सब्जेक्ट कौन कौन है तो फटाक से बताइए। He, she, it, this, that, तो और एक किसी का नाम यानी नेम। तो ये जब सिंगुलर सब्जेक्ट है तो पास्ट VERB किसका? TO BE का जो पास्ट VERB है उसमें कौन सा आएगा? फटाक से बताइए, फटाक से बताइए। वाज होगा कि वर होगा? वाज होगा। जैसा सब्जेक्ट वैसा ही VERB, सेंटेंस क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। उसके बाद अगर सब्जेक्ट अगर सब्जेक्ट अगर सब्जेक्ट प्लूरल है, क्या है, अगर सब्जेक्ट क्या है, प्लूरल है, यानी प्लूरल सब्जेक्ट है, तो प्लूरल सब्जेक्ट का नाम बताइए, I, we, you, they, this का प्लूरल this, that का प्लूरल दोज और नेम का नेम्स। तो इसके साथ आई को छोड़ा करके, किसको छोड़ा करके, आई को छोड़ा करके बाकी इन सभी के साथ क्या आता है, फटाक से बताइए क्या आता है जी, वाज आता है कि वर आता है, वर आता है, तो आपका राइट हो जाएगा। तो आई के साथ क्या आएगा मेरे दोस्तों, आई के साथ मैंने बोला था ना, आई के साथ मैंने बोला था ना क्या आएगा, वाज आएगा, क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगर आई के साथ आप वर लगा दिए तो यही क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। कॉमन एरर, कॉमन एरर यहीं से बनता है, इसलिए छोटी छोटी पॉइंट्स आपको अच्छे से क्या करना है, पढ़ना है। वेरी गुड। अगला, अगला TO BE का फ्यूचर VERB, TO BE का कौन सा VERB, फ्यूचर VERB। मैं चाहता तो कब का ही सेंटेंस खत्म कर देता, TO BE मैं चाहता तो एक ही वीडियो में खत्म हो जाता, लेक्चर फर्स्ट ही में चालीस मिनट में खत्म हो जाता, आधा घंटे में खत्म हो जाता, लेकिन मुझे मुझे अपने से पढ़ा करके खत्म नहीं करना है। हम अपने मन से वो नहीं कर रहे हैं कि चलो हम अपना टैलेंटेड दिखा रहे हैं, नहीं, हमारा मकसद है, हम लोग का मकसद है कि आप लोग समझे और बहुत ही आप लोग जो चीज पढ़ाई जा रही है वही चीज आप लोग पूरा दुनिया में प्रचार करें, पूरे भारत में प्रचार करें, बस हमारा है ना, ताकि आपका नाम हो। TO BE का फ्यूचर VERB कौन होता है, फटाक से बताइए। TO BE का फ्यूचर VERB कौन होता है, तो TO BE का जो फ्यूचर VERB होता है विल बी, शैल बी, यानी विल आब्लिक शैल प्लस, जब तक बी नहीं लगेगा तब तक TO BE का हिस्सा नहीं कहलाएगा। क्लियर हुआ ना? चलिए आइए, तो इसमें कितने VERB हैं, दो VERB हैं, तो जाहिर सी बात है कि दो सब्जेक्ट भी होगा। तो मैंने कहा कि एक बात यहां पे ध्यान दीजिए, मैं डायरेक्ट यहीं पे लिख दे रहा हूं। मैंने कहा आप लोग को, आप लोग पढ़े होंगे कि आप लोग पढ़े यही होंगे कि अगर सब्जेक्ट, अगर सब्जेक्ट क्या रहे, आई रहे और वी रहे, आई रहे और वी रहे, तो उसके साथ क्या लगाना चाहिए, शेल लगाना चाहिए। पढ़े कि नहीं पढ़े? वेरी गुड, अच्छा चीज है, अच्छा बात है। आई वी के साथ शेल लगता है और आई वी को छोड़ करके, आई वी को छोड़ करके क्या करके, छोड़कर अन्य सब्जेक्ट यानी एनी सब्जेक्ट, एनी सब्जेक्ट के साथ, एनी सब्जेक्ट के साथ किस चीज का प्रयोग करते हैं? विल का प्रयोग करते हैं। क्या आप लोग पढ़ेंगे नहीं पढ़ें? आई वी के साथ सेल, आई वी को छुड़ाकर कोई भी सब्जेक्ट हो विल. क्लियर हुआ? तो मैं कहता हूं कि अगर आप आई वी के साथ सेल नहीं लगाएं, भूल चूक से अगर आप आई वी के साथ सेल नहीं लगाएं, क्या लगा दिए? विल लगा दिए। मैंने कहा यहां पे बात, यहां पे जो बात मैं बताने वाला हूं ना, नोट कर लीजिएगा। अगर आई वी के साथ आप, आई वी के साथ अगर आप जो है शेल लगा रहे हैं तो सही है, जैसा सब्जेक्ट वैसा VERB. बट अगर आप विल भी लगा दिए तो भी सही है, कोई गलत काटने वाला नहीं है। क्यों? क्योंकि नोट में आपको यही लिखना है, नोट में आपको यही लिखना है कि अगर कोई सेंटेंस, अगर कोई भी सेंटेंस, अगर कोई भी सेंटेंस, अगर कोई भी सेंटेंस पॉजिटिव सेंटेंस हो, पॉजिटिव सेंटेंस हो या, या पॉजिटिव सेंटेंस का, पॉजिटिव सेंटेंस का निगेटिव सेंटेंस हो, निगेटिव सेंटेंस हो तो आई वी के साथ, आई वी के साथ विल का प्रयोग कर सकते हैं। किंतु, किंतु आई वी, किंतु, किंतु सेंटेंस इंट्रोगेटिव हो, इंट्रोगेटिव हो तो आई वी के साथ, आई वी के साथ सेल का प्रयोग किया जाता है। यह बात याद रखें, सेल का प्रयोग किया जाता है। मेरी बात समझ आई? आप लोग धैर्य बनाए रखें। जब कहा जाता है ना कि जब कोई मनुष्य किसी बॉर्डर पर लड़ने, लड़ने जाता है, कोई भी सोल्जर्स, कोई भी सैनिक अगर कहीं युद्ध में लड़ने जाए तो बिना हथियार का लड़ने जाएगा ना तो वह मरा जाएगा। इसलिए पहले शस्त्र, पहले हथियार को मजबूत रखिए, सब हथियार ले लीजिए, तब जाकर जंग लड़िए, आप जीत करके आएंगे। तो मैं चाहता तो डायरेक्ट कोई सेंटेंस बता देता, लेकिन पहले हथियार रखिए ना, उसके बाद सब पूरा सेंटेंस बताएंगे, ठीक है ना? वेरी गुड। आगे देखिए बाबा, इतना सब क्लियर हो गया। चलिए अब मैं बता रहा हूं, अब मैं बताऊंगा सेंटेंस। नेक्स्ट कंसेप्ट, नेक्स्ट कंसेप्ट नंबर, जो भी नंबर होगा आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है। तो अगला कंसेप्ट क्या है, अगला कंसेप्ट मैं बताऊंगा सेंटेंस। तो सेंटेंस बनाने के लिए पहले स्ट्रक्चर देखिए। सेंटेंस बनाने के लिए क्या चीज, स्ट्रक्चर। तो स्ट्रक्चर हम कहां से शुरू करेंगे, सब्जेक्ट VERB, कौन सा verb, to be plus other word में से मैंने निकाला। देखिए मैं कोई चीज पढ़ा रहा हूं तो एक बार जरूर रिवीजन करा ही रहा हूं इसी में, ठीक है ना। अदर वर्ड बस अब खत्म ही होने वाला है, आप लोग देखिए। चलिए तो फटाक से बताइए, TO BE का present verb is, am, are, past verb was, were, future verb will be, shall be. तो जब ये प्रेजेंट VERB है तो कौन सा टेंस में काम करेगा, प्रेजेंट टेंस में। और पास्ट VERB है तो पास्ट टेंस, और फ्यूचर VERB है तो फ्यूचर टेंस। अभी इसमें बता दे रहा हूं, टेंस पहचानने के लिए VERB को पहचानिए तो टेंस आराम से पहचान जाएंगे। तो इसकी जो प्रेजेंट VERB की मैंने बोला था लेक्चर फर्स्ट में कि अगर वो प्रेजेंट टेंस में है तो 80% उस सेंटेंस के लास्ट में है हूं हो। अगर पास्ट टेंस है तो 80% लास्ट में था, थी, थे। अगर फ्यूचर टेंस है तो 80% लास्ट में गागी गे। अब मैं हिंदी में वाक्य बताऊंगा, किसमें बताऊंगा, अब मैं वह बारी आप लोग की आ गई जो बेसब्री से आप लोग क्या करते थे, इंतजार करते थे। ओके, चलिए अब मैं सेंटेंसेस बोल रहा हूं। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल पहले छोटा सेंटेंस, उसके बाद से पूरा बड़ा बड़ा सेंटेंस बनाएंगे, ठीक है ना। पहले छोटा सेंटेंस, मैं आप लोगों को होमवर्क भी बहुत ज्यादा दूंगा, ठीक है। सेंटेंस जैसे मैंने बोला कि राम एक आईएएस ऑफिसर है, राम एक आईएएस ऑफिसर है। क्या ये कलर समझ में आ रही है आप लोगों को? चलिए मैं कलर चेंज कर दे रहा हूं। राम एक आईएएस ऑफिसर है, चलिए ये अच्छा लग रहा है कलर। राम एक आईएएस ऑफिसर है। तो पहले जो हिंदी वाक्य है ना, तो हिंदी वाक्य को पहले हिंदी वाक्य में बदलिए। कैसे? देखिए इसके लास्ट में क्या लिखा है, इसके लास्ट में है लिखा है, तो कौन सा टेंस 80% प्रेजेंट, प्रेजेंट टेंस। अब इसी पर ये जो सेंटेंसेस है ना, ये जो सेंटेंस है ना, इसको पास्ट में बदलिए। किसमें बदलिए? पास्ट में बदलिए। तो इसका पास्ट क्या हो जाएगा, बस लास्ट को हटा, हटा दीजिए, पास्ट में क्या हो जाएगा, था, थी, थे हो जाएगा। तो इसका पास्ट क्या हो जाएगा, राम एक आईएएस ऑफिसर था, राम एक आईएएस ऑफिसर था। अब मेरे दोस्तों इसके लास्ट में क्या लग गया है, था लग गया है। तो 80% वाक्य के, हिंदी वाक्य के लास्ट में था, थे, थी लगे तो वह कौन सा टेंस, पास्ट टेंस। ओके, इसका मैं इंग्लिश बताऊंगा, पहले हिंदी में बदलिए। और तीसरा जो है, राम एक आईएएस ऑफिसर बनेगा, राम एक आईएएस ऑफिसर बनेगा। अब इसके लास्ट में क्या लिखा है जी? गा लिखा है, गा गी गे। तो यह कौन सा टेंस? 80% की बात कर रहा हूं, फ्यूचर टेंस। अब हम लोग इसको इंग्लिश में बनाएंगे। तो पहले हिंदी वाक्य को हिंदी में बदलना है तो अगर लास्ट में थाथे थी है तो प्रेजेंट बदलना है तो है हो हो, अगर उसको फ्यूचर में बदलना है तो गाइए। पहले कोई भी हिंदी वाक्य को तीन बदलिए, present tense, past tense, future tense. Clear हुआ कि नहीं हुआ? अब चलिए इसको इंग्लिश में बनाएंगे। तो इंग्लिश में बनाने के लिए सबसे पहले प्रेम से आप पढ़िए इस वाक्य को क्या लिखा है। राम एक आईएएस ऑफिसर है। इस वाक्य में किसके बारे में बात हो रहा है? जिसके बारे में बात होता है उसको क्या कहते हैं मेरे दोस्तों? सब्जेक्ट कहते हैं। इसमें किसके बारे में बात हो रहा है? राम के बारे में बात हो रहा है। अब बताइए जरा, राम जी कुछ हुए हैं कि नहीं हुए हैं, कुछ बने हैं कि नहीं बने हैं? दुनिया का कोई भी चीज आंखों से दिखाई दे रहा है तो वह किसी ना किसी रूप में हुआ है या बना है। तो जब भी उसको इंग्लिश में बनाएंगे तो कौन सा VERB का प्रयोग करेंगे? TO BE का प्रयोग करेंगे। और TO BE के बाद जैसे ही नाउन आ जाए तो यही नाउन होने की बात करता है, यही एडजेक्टिव होने की बात करता है। तो इसका जो हिंदी निकलता है, इसका जो हिंदी निकलता है क्या निकलता है? होना या बनना। इसे क्या पता चलता है? दशा या स्थिति। बोलिए क्लियर हुआ ना? तो होने की बात कर रहा है ना, क्या चीज होने की बात कर रहा है? आईएएस ऑफिसर। तो बताइए नाउन हुआ कि नहीं हुआ? तो राम यही नाउन बना है ना, प्रेजेंट में बना है कि पास्ट में बना है? तो प्रेजेंट में बना है। तो जब ये होने की बात कर रहा है तो TO BE का प्रयोग करेंगे। प्रेजेंट में हुआ है तो कौन सा VERB का प्रयोग करेंगे? या तो इज, या तो एम, या तो आर। इन तीनों को लिखने से पहले किसको लिखेंगे? सब्जेक्ट को लिखेंगे। और यहाँ पे सब्जेक्ट कौन है? राम के बारे में बात हो रहा है, तो आपका राम क्या हो गया? सब्जेक्ट हो गया। अब बताइए यहाँ पे जो नाम है, नेम है, वन नेम है कि मोर देन वन? क्या एक से अधिक नाम है कि एक नाम है? एक नाम है। तो जब एक नाम है तो क्या लगाएंगे? इज लगाएंगे। अगर यहाँ पे आई होता तो एम हो जाता, और राम के साथ और कोई नाम होता तो एंड लग जाता, तो वहां पे आर होता। क्लियर हुआ ना? तो क्या होगा बाबू? राम इज, जैसा सब्जेक्ट वैसा ही VERB. चलिए सब्जेक्ट हो गया राम, इज, उसके बाद से बताइए नाउन है कि एडजेक्टिव है? नाउन है। एडजेक्टिव भी एकदम क्लियर अच्छे तरीके से बताऊंगा, बस अच्छे से पढ़ते रहिए। तो राम इज, राम है, क्या है? ऑफिसर है। कौन सा ऑफिसर है? आईएएस ऑफिसर है। लेकिन राम एक नहीं भी रहेगा तो राम कितना आईएएस ऑफिसर है? एक है। और एक का इंग्लिश तो दो होता है, एक ए होता है और एक एन होता है। यहाँ पर भी लोग नहीं बताते हैं, तो थोड़ा सा मैं नोट यहाँ पे बता दे रहा हूँ, अगले में बता दे रहा हूँ कि ध्यान से समझ लीजिए। मेरा कोई भी वीडियो पढ़िए तो मन से पढ़िए, या कोई भी किसी भी टीचर से पढ़ रहे हैं तो मन से पढ़िए, क्योंकि पैसा बर्बाद नहीं होना चाहिए, माँ बाप का कभी सिर नीचे नहीं होना चाहिए। ध्यान से समझो मेरे दोस्तों, एक का इंग्लिश दो होता है, कितने होते हैं जी? दो होते हैं।
कभी कभी टीचर्स भी क्या करते हैं ना गलत, पहले पहले की बात कर रहा हूं कि आप लोगों को जब भी एक एक का इंग्लिश ए होता है और एक का इंग्लिश एन होता है, यानी अ अन, तो लोग टीचर्स क्या करते हैं ना कि कोई भी letter first letter first letter को देखकर बताते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पे एप्पल लिखा है, क्या लिखा है, एप्पल लिखा है, तो टीचर क्या कहते हैं कि फर्स्ट लेटर को देखो, कौन सा लेटर को देखो, फर्स्ट लेटर को। जैसे मैं यहाँ पे लिख दिया बॉय लिख दिया, यहाँ पे मैं यूनिवर्सिटी लिख दिया, U N I V E R U N I V E R S I T Y university लिख दिया, यहाँ पे मैंने अम्ब्रेला लिख दिया। क्लियर हुआ? तो टीचर्स क्या करवाते हैं ना कि फर्स्ट लेटर दिखवाते हैं, कौन सा लेटर, फर्स्ट लेटर दिखवाते हैं, और कहते हैं कि यदि फर्स्ट लेटर, यदि फर्स्ट लेटर क्या हो, वोवेल हो, वोवेल्स हो, यानी वोवेल्स का मतलब ए ई आई ओ यू हो, ए ई आई ओ यू हो, तो फटाक से बोलते हैं कि उसका हम क्या लगाएंगे, एन का प्रयोग करेंगे, एन इज यूज्ड। यही नहीं बताते हैं जी। अगर <coughs> अगर first letter A E I O U ना रहे, यानी कॉन्सोनेंट रहे, तो क्या बोलते हैं, क्या लगाना चाहिए, ए का प्रयोग करना चाहिए। लेकिन मैं कहता हूं कि यह जो नियम है 50% मात्र राइट है और 50% क्या है, रॉन्ग है। ईमानदारी से बताइए, कोई भी बेचारा बच्चा 1% के लिए अपने मेहनत करता है और एग्जाम में जब जाता है अच्छे से मेहनत करके जाता है और एक नंबर के वजह से, एक नंबर कम होने की वजह से वो बेचारा फेल हो जाता है, तो ये तो 50% ना गलत हो गया जी। मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? तो चलिए, तो मैं लेटर देख करके आप लोग बताएंगे, तो लेटर देख करके अगर आप लोग ए एन का प्रयोग करेंगे तो आपका क्या हो सकता है, गलत हो सकता है। तो आप लोगों को मैं बताना चाहता हूं, लेटर देखकर नहीं, साउंड देख करके। क्या चेक करके, साउंड चेक करके। तो ध्यान समझिए मेरे दोस्तों। चलिए, अगर नोट में याद रखिएगा, अगर बोलते वक्त, बोलते वक्त पहली आवाज, पहली आवाज व्यंजन से निकल जाए, किससे निकल जाए, व्यंजन से निकले, व्यंजन से निकले, किससे निकले जी, व्यंजन। और व्यंजन किसे कहते हैं जी, जैसे क, हिंदी वाले, हिंदी वाले को चेक करना है, क ख ग घ अंग, लास्ट में चले जाइए क छ तर ज्ञ। तो फटाक से बताइए क्या लगाएंगे, एक का इंग्लिश ए लगाएंगे। क्लियर हुआ? यहां पर चलिए देखिए, यहां पर भी नोट देखिए, अगर बोलते वक्त, अगर बोलते वक्त पहली आवाज, पहली आवाज स्वर से निकले, हिंदी स्वर से निकले, तो आप एक एक इंग्लिश क्या लगाएंगे मेरे दोस्तों? एन लगाएंगे। यानी स्वर का मतलब क्या होता है? स्वर का मतलब क्या होता है? अ, आ, छोटी ई, लघु ई, इस तरह से करते करते अंग, अ, इससे निकले तो एक एक इंग्लिश क्या लगाएंगे? एन लगाएंगे। क्लियर हुआ? जैसे मैंने कहा एग्जाम्पल में, जैसे मैंने कहा, जैसे मैंने कहा, जैसे मैंने लिखा यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी, जैसे यहाँ पे लिखा U M B R E double L A, umbrella. अब बताइए पहला अक्षर देख करके लगाएंगे, ए एन का प्रयोग करेंगे तो क्या हो जाएगा? अक्षर देख करके लगाना नहीं है, साउंड चेक करके लगाना है, तब आपका हंड्रेड में हंड्रेड, एक हजार भी अगर वर्ड लिखा रहे, ए एन आर्टिकल भरना हो तो वह गलत नहीं होगा। चलिए स्टार्ट करें। चलिए इसकी आवाज देखिए, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी यही ना बोलते हैं जी। तो इतना बड़ा बोल लिखने की जरूरत नहीं है, इसका फर्स्ट लेटर चेक कीजिए कहां से निकल रहा है, यू से निकल रहा है। यू का मतलब क्या हुआ? यह हुआ। और यह बताइए क ख ग में से निकला है कि अ में से आया है, व्यंजन से आया है, इसलिए हम यहाँ पे किस चीज का प्रयोग करेंगे? आर्टिकल ए का प्रयोग करेंगे। और यहाँ पर, यहाँ पर जो है क्या लिखा है? अम्ब्रेला, अम्ब्रेला। तो इतना बड़ा बोलने की जरूरत नहीं है, इसका पहली आवाज जो है अ से निकला है और पहली आवाज बोलते वक्त अ से निकला है, यानी स्वर से निकला है, तो यहाँ पर हम क्या लगाएंगे? एन लगाएंगे। क्लियर हुआ? उसी तरीके से यहाँ पे जो मैं बताया था, यहाँ पे मैं जो बताया था कि इसको बोलिए आईएएस ऑफिसर, तो आई का पहला आवाज कहाँ से निकल रहा है? आ से निकल रहा है, तो एन का प्रयोग नहीं, ए का प्रयोग नहीं करेंगे, एन का प्रयोग करेंगे, यानी अन का प्रयोग करेंगे। Ram is an IAS officer, IAS officer. अब इसको पास्ट में बदलना है तो कुछ नहीं करना है, बस मैंने पहले भी कहा था present tense, past tense, future tense में अगर बदलना है तो VERB को ध्यान देना है। यहाँ पे जो VERB है, यहाँ पर जो VERB है इज है, उसी के जगह पे क्या लगा दीजिए? वाज लगा दीजिए, बाकी सब उतार दीजिए, क्योंकि यहाँ पे था पास्ट में होने की बात कर रहा है, तो पास्ट में होने की बात करें तो कौन सा VERB का प्रयोग करेंगे? वाज VERB। तो अब बताइए जैसा सब्जेक्ट वैसा VERB। यहाँ पे जो है सब्जेक्ट राम है और राम के अकॉर्डिंग वाज लग जाएगा, बाकी सब सेम टू सेम उतार दीजिए। <coughs> Ram was an IAS officer. Clear हुआ?
अब चलिए इसका फ्यूचर की बात करें तो यहाँ पे इज का पास्ट बनाए तो वाज हुआ। अब इसका जब फ्यूचर बनाएंगे तो फ्यूचर में होने की बात कर रहा है कि राम एक आईएएस ऑफिसर होगा, तो होने की बात कर रहा है यानी, यानी राम एक आईएएस ऑफिसर बनेगा, तो TO BE का प्रयोग करेंगे, लेकिन कौन सा verb, present verb, past verb की फ्यूचर VERB, फ्यूचर VERB. मैंने बोला था कि यह पॉजिटिव सेंटेंस है, इसका निगेटिव क्या होगा, राम एक आईएएस ऑफिसर नहीं है, तो पॉजिटिव सेंटेंस रहे या निगेटिव सेंटेंस रहे आप विल ही लगाइए, ठीक है। अगर इंट्रोगेटिव रहेगा तो आई वी के साथ से लगाएंगे। कोई भी सब्जेक्ट रहे फिलहाल तो विल लगाइए, कब, जब वो पॉजिटिव है और पॉजिटिव का निगेटिव है। तो क्या हो जाएगा, राम इस जगह पे पास्ट में वाज हुआ और फ्यूचर में क्या हो जाएगा, विल. फ्यूचर का विल लगने का मतलब फ्यूचर की बात कर रहा है, विल लग गया तो फ्यूचर में राम होगा या राम बनेगा, क्या होगा, एक आईएएस ऑफिसर होगा। चलिए मेरे दोस्तों, अब एक और लास्ट लेक्चर बचा है, लेक्चर फर्स्ट आप लोग पढ़ लीजिएगा अगर नहीं देखे हैं तो, या लेक्चर सेकंड आप लोग अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और मज़े से पढ़िए और इस चैनल को ग्रोथ कीजिए। क्लियर हुआ ना? चलिए वेरी गुड। अगला जो लेक्चर थर्ड होगा उसमें आपको हम कई प्रकार से बयालीस तरीके से मैं आपको बताऊंगा और एग्जाम्पल इसका बताऊंगा, और कल मैं प्रयास करूंगा कि यह आपका टॉपिक्स क्या हो जाए, खत्म हो जाए। और हाँ, इसमें मैं कॉमन एरर भी आपको बताऊंगा। क्लियर हुआ? Thanks, bye bye.